नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का हमारे यूटूब चैनल असके अगरी कल्चर में किसान भाई यू बात करेंगे आज की इस वीडियो में स्वीडियो में आपको क्लियर करने वाला हूँ कि कौन कौन सी अवस्ता में इनका उपयोग किया जाता है किसान भाई यहां पर टोनिक का उपयोग करते हैं लेकिन टोनिक में क्या सिस्टम होता है कि टोनिक को जो इनवार्मेंट चाहिए होता है जो वातावरन में चाहिए होता है मौसम चाहिए होता है अगर वो नहीं मिलता है टोनिक को तो टॉनिक का रिजल्ट उतना अच्छा नहीं मिल पाता है हम डालते भी हैं लेकिन बहुत सारे किसान भाईयों की सिकाइद रहती है कि उन्होंने टॉनिक का इस्तेमाल किया लेकिन उनको जो है प्रोपर रिजल्ट नहीं मिला तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गुनिस-गुनिस के बारे में तो सबसे पहले गुनिस का उपयोग होता है किसान भाईयों फूल और फलियां बनने से पहले-पहले होता है शुरवाती अवस्ता में फसल का जब फस्ट रिस्टेज होता है जहाँ पर फसल हो है अपने ग्रोथ को बढ़ा रही होता है उस टाइम पर जो गुनिस-गुनिस का उपयोग किसी भी फसल को आप consistency का और भी फूल आरे हैं और आने वाले 10-15 ङीष दिनों में जो हैं तिड्र दिरे फिर फिर फ़लीं भी बनना शूरू होगी तो इस time पर जो है ना गुनिस-गुनिस का spray का time अभी फिलाल मेरे हिसाब से पूरा हो चुका है अभी आपको फूल वाले अवस्ता में गुनिस-गुनिस का इस्तमाल नहीं करना है अभी यहाँ पर फूल से फलिया बनने का जो यह वक्त होता है 20-25 दिनों का इसके बीच में अगर आप कोई उपयोग करना चाते हो जिससे कि आपके जो फूल है वो भी बड़े फलियां का भी जो अच्छे से विकास होती है यहाँ पर रोल आता है 0-32 का जिसके अंदर बाउन परसेंट फासपरस और 34 परसेंट आपको पोटास मिलेगा तो यह दोनों ही अब पोटे के लिए जरूरी है क्योंकि फासपरस जड़ों को सुलक्सित रगेगा वो जब जड़े ग्रो करेगी सुलक्सित रहेगी तो उपर जो फल और फूल है वो भी अच्छे तरीके से अपना काम करेंगे फूल अच्छी तरीके से फलियों में कन्वर्ट होंगे फलियां भी अच्छी आएगी लंबी आएगी दो दानों के बजाए तीन या चार दानों में बनेगी तो इस समय जो है जिरो बाउंच चोतिस का रोल यहां पर रहता है और अगर जिरो जिरो पचास के हम बात करें तो जिरो जिरो पचास जो हता है किसान भाईयों उसमय काम में लिया जाता है क्योंकि हम बुवाई के टाइम पर जवह पोटाश देते हैं यह कम दे दिया हो और एंड में जब दाना भराव का टाइम हो रहा होता है उस टाइम पर अगर फलियों में सबी दाने एक समान नहीं पड़ रहे हैं कोई दाना छोटा है फली खाली रह रही है तो उस टाइम पर हम फसल को पोटास देते ताकि दाना भराव अच्छे से हो जाए जितने भी दाने हैं अच्छे से भरे कोई भी दाना छोटा ना रहे जिससे कि हमारी पैदावार पर किसी भी परकार का कोई परवाव ना पड़े तो 0050 का उपयोग दाना भराव के समय आप कर सकते हो एक किलो की थेली में ये आते हैं 1500 से 200 रुपए के बीच बे आपको मार्केट में मिल जाएंगे और एक किलो जो होता है वो एक एकड के लिए आता है लेकिन पिछले साल ये देखने को मिला है कि एक किलो एक एकड में डालने से पत्यों पर थोड़ा बहुत नुकसान पहुँचा है तो यहां पर मैं आपको सर्जेस्ट करूँगा कि आप 900 ग्राम ही रखे 100 ग्राम उससे निकाल ले एक किलो आप लेके आओगे 100 ग्राम उससे कम करते और 900 ग्राम को परत्य एकड के इसाब से आप डाले 1500 लिटर पानी में मिला कर डाले ताकि पत्तों पर किसी भी प्रकार का कोई नुकसान न हो फिलाल का जो स्वाइबीन में समय चल रहा है उसमें आप 0 बाउंच 34 का उप्योग कर सकते हो इससे आपको काफी ज़्यादा भी मिलेगा काफी ज़्यादा आपको जो है स्वाइबीन में आपको बड़िया प्रॉफिट देखने को मिलेगा और जैसा मैंने पहले बताया है कि फोटिलाइजर जो होते हैं वो किसी भी परस्तिते में काम जरूर करते हैं तो उम्मित करता हूँ यह जानकारी आपको पसंद आई होगी लाइक से सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद